हेलो एव्रिवन केंद्र विद्याले आई टी कानपुर द्वारा नोटिस फॉर इंटर्व्यू जारी कर दिया गया है जिसमें आपका नर्सिस की वेकेंसी है एजुकेशन काउंसलर डॉक्टर्स टीचर्स गेम कोच योगा ट्रेनर अधर टीचर्स की वेकेंसी है तो इसको आप लोग जरूर भरें और इंटर्व्यू में जरूर जाए आगे बंडे से पहले आपसे निवेदन है कि आप मेरे अच्छी लगे साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जैसा कि आपके सामने मैंने के रिद्याले आई टी कानपूर की ओफिशल वेबसाइट को ओपिन कर लिया है इसमें जो पर्टिकुलर एनॉंसमेंट्स का जो ऑप्शन दिया हुए आप जाके आप डिरेक सब्सक्राइब कर लिया है इस नोटिफिकेशन में जैसा दिया हुआ है कि केंद्र विद्याले आई टी कानपूर इस गोई आई टी कानपूर इस गोईंग तो कंड़क्ट वाक इन इंटर्व्यू वाक इन इंटर्व्यू जो है आपका पर्टिकुलर विद्यालेस के प्रेमिसे में होगा और इसका एक पर्टिकुलर तीन पैनल टेंटिटिटिव विकेंसी के लिए फिर ओन दे बेसिस इसका प्रटिकुलर वाह पर आए और अपना पर्टिकुलर वहाँ पर उस डेट को आया और नौ वजे वाह पर उपस्थित हो अकॉर्डिंग तो दे गिवन शेडियूल आलोंग विद यसमें जैसे दिया हुआ है कि आपको आपको आस पर शेडियूल वहाँ पर आना है पल ऑन पाने लेकिन अनुदान भौन प सब्सक्राइब करना से में परोड जो otil प्राइमरी टिचर का है पीज़ी टी कंप्यूटर और कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का है फिर पीज़ी टी इन एकनॉमिक्स कॉमर्स और सोशल साइस का है इसी तरीके से आपका 23 को एक इंटर्विव्यू है जो वह भी दस दस बेसे उसके भी तीन पैनल है इसमें आर्ट्स कौच, योगा ट्रेइनर, अब कंसलॉर यह हमार पर्टेक्वलर एक हमारे नर्सिंग के लिए काम काया है इसमें आपको जो मांगा गया नर्स मांगी है जर्नर टीचर्स मांगे गया है कंसलॉर , अब यह जो है 23 तारीक को इंटर्व्यू है इसी तरीके से 24 तारीक को जो इंटर्व्यू रखा गया है उसमें PGT PGT आपका English होना चाहिए PGT और PGT हिंदी संस्कृत होना चाहिए PGT Physics Chemistry आपका इसमें 4 रखे गया है 24 तारीक को इसमें Maths PGT होना अनिवार रखा गया है जैसे कि नोटिफिकेशन में दिया हुआ है आपको सक्षातार नौबजे पहुचना है साथ ही एक आपको एक सेधिक पदों के लिए अलग-अलग पजिकरन कराना अनिवार होगा इसमें शॉट लिस्ट अगर अभ्यारती जादा हो जाती है तो आपको शॉट लिस्ट किया जाएगा चैनित अभ्यारती को आवशकता नुसार रिक्त पदों के हेतु पर ही किया जाएगा शैक्षे क्योगिता आपकी पर्टिक्लर एजुकेशन कॉलिफिकेशन आपका वेतन आदी केंद्र विद्याले आपकी सैलरी जो होगी सैलरी आपकी केवी के अकॉर्डिंग आपकी होगी इसमें कोई भी अधर कोई डिफरेंस नहीं होगा के जो जया है चाहति जा डिया गया है चैनित पैनल विद्याले के वेबसाइट वर पहले से पतरशित कर दिया गया अलग अलग कोई भी सूचना पत्रचार नहीं किया जाएगा इसको और जुर्ट जोकर आपको सबित बयारतिए व्याक्तिप्ति नाइन्टीन से रिलेटेट सारी वियायते बरतनी पड़ेगी जैसे मास्क हो गया आपका सैनिटाइजर हो गया यह सब लेके आप लोग जाए पानी की वाटरो खुद लेके जाए साक्षातकार हे तो किसी प्रकार की यात्रा देने बत्ता कोई भी नहीं दिया जाएगा यह प जो दिया हुआ है सेके नॉप्शन को आप क्या करेंगे क्लिक करेंगे तो आप लोग का अप्लिकेशन फॉर्मेट नाउनलोड हो जाएगा जैसे कि आपके सामने मैंने application format डाउनलोड कर लिया है application format को डाउनलोड करने के बाद आपका particular format को अब ध्यान से पढ़े फिर आपका entire जो form फिल करना है वो capital capital और capital form में करना है और English में ही भरना है कोई other language में नहीं भरा जाएगा जैसे post किस post के लिए apply करना है subject applied for यह सारी चीजों की जानकारी आप इसमें आप दे सकते हैं फिर candidate name हो गया father's name हो गया यह सब देना अनिवार है यह सारी चीजों को देखते हुए sex male आपका जो भी male female date of birth देन candidate details in capital letter होगा फिर आपका photo latest photo attach करनी है then academic qualification सारी जो भी आपने कर रखी है वो educational qualification then experience आपको कितना स्कॉण सी post में name of institute आपका particular कब से कब तक ने completed years or months कितने month और year आपने cover कर रहे है subject concept को किया है pay scale क्या था salary per month क्या थी यह सारी जानकारी देनी है understanding के लिए आपको यह पर टिक करके आपको particular signature date place आपको करके ले जाना है यह format को फिल करते हुए साथ में आपको particular documents भी ले जाना अनिवार है format के साथ आपको self-attested पूना बताना चाहूंगा इसमें आपको self-attested documents ले जाने है प्लस recent size recent आपकी photograph ले जानी है और वहाँ पर जाके कोई भी आपको particular यह साथ चीज़े का महीं मिलेगा कि आप इसको पूरा college आपका directly आपको उसको cancel कर दिया जाएगा आपके form को तो प्लीज आप पहले से फिल करके ले जाए और अपना interview दे केंद्र विद्याले द्वारा particular यह eligibility criteria दिया हुआ है जैसे जिसमें particular जो जो पोस्ट है उसका eligibility criteria है education qualification PGT का अगर है तो हिंदी संस्क्रित हो और वो सब संस्क्रित का दिया हुआ है PGT English का होना चाहिए सारी के सारी आपकी particular qualification दी हुई है आपका second interview का भी दिया हुआ है आपका particular जो भी चीज़े हैं उसका particular जानकारी इसमें दी हुई है क्या qualification होगी जैसे TGT science है तो उसमें वाटनी जूजी और chemistry का होना चाहिए अगर TGT SST है तो उसका history geography economics और political science है इसमें particular आपकी geography होना निवार है इसी तरीके से आप आजाते हैं SST के लिए और math के लिए सारी चीज़ों के उसमें qualification की जानकारी दी हुई है education qualification आपका primary teacher जानकारी जानकारी दी हुई है then pose for other उसमें other उसके लिए दिया हुआ है उसमें योगा के लिए graduation in any subject equivalent for recognized university आपका इसमें होना चाहिए और योगा की training उसकी particular उसका certificate होना अनिवार है साथ ही इसमें nurse की जो agency निकाली है यह diploma G&M वाले इसको form फिल कर पाएंगे और BSC वाले पाएंगे और इसमें particular जो है वो registered होना चाहिए कि CV council से ऐसा कोई नहीं है कि UP registration council होना चाहिए इसी प्रकार आपका जो academic counselor है इसमें essential जो रखा गया है BA BSC psychology from the recognized college और university से होना चाहिए इसमें आपको 50% marks होने आनिवार है प्लस आपका जो registration council rehabilitation council of India से आपको registration होना चाहिए इसी प्रकार का एक doctor का इसमें निकला हुआ MBBS or registered with MCI होना अनिवार है आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मेरे वीडियो को जुरूर लाइक करें साथ ही particular आप इस वीडियो को share भी कर सकते हैं इस information को ध्यान में रखते हुए प्लस जित्ती में मैंने जानकारिया दी हैं उसको ध्यान में रखते हुए आप अपना particular formats को फिल करें और interview दें साथ ही मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना ना भूले धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में अगली जानकारी में धन्यवाद